हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने क्लासरूम में। और आज हम डील करने वाले हैं सेक्शन 43। ये हमारा ट्वेंटियथ lecture है और अभी तक हम लोग transfer of property का एक मेजर पोर्शन कवर कर चुके हैं एंड I hope आपने वो वो लेक्चर्स देखे होंगे और उसके बाद ही आप इस ट्वेंटियथ lecture पे आए होंगे। और अगर आप lecture 20 पहली बार देख रहे हैं, मतलब आ, मेरे चैनल पे मेरे वीडियोस को आप पहली बार देख रहे हैं और आप सीधे सेक्शन 20 पे आ गए हैं, तो I would request you to stop there and go to lecture 1 and then from there आप वहाँ से शुरुआत से पढ़िए। आपको transfer of property act पे इतनी अच्छी कमांड हो जाएगी कि आपको किसी और बुक और किसी और सोर्स को रेफर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने हर एक प्रोविज़न पे बहुत ही डिटेल्ड वीडियोस बनाए और ऑलमोस्ट सब कुछ कवर किया हुआ है, इतना कि अगर उतना ही आप किसी भी एग्जाम में लिख के आ जाओगे, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, बट अगर आप उसे अच्छे तरीके से प्रेजेंट करके आओगे, जो कि उसके लिए भी मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से आंसर राइटिंग की जाएगी, उसके लिए भी मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाया हुआ है। तो आप अगर प्रॉपरली आंसर अपने लिख के आओगे और उतना कंटेंट लिख के आओगे तो जो मैक्सिमम मार्क्स पॉसिबल हैं वो आपको मिलेंगे, राइट। तो आज का lecture हम सेक्शन 43 शुरू करेंगे, पर उससे पहले एक बात जो मैं आपसे आपसे हमेशा करता हूँ कि ये जो हमारा इनिशिएटिव है, इसका एम है कि जो बहुत ज़्यादा फीस लेने वाले कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं आपको उनसे थोड़ा बचाया जा सके। और वो लोग जो लोग पे कर पाते हैं वो तो ठीक है, वो कर सकते हैं, बट बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पे नहीं कर पाते हैं उस फीस को और वो कहीं इस कंपटीशन में, कहीं इस रेस में पीछ पिछड़ जाते हैं। तो जुडिशरी जो है, judicial services एग्जाम्स हैं या जो दूसरे भी एग्जाम हैं जिनमें ये लॉ सब्जेक्ट्स आते हैं, तो वो एग्ज़ाम केवल उन लोगों के लिए नहीं बने हैं जो वो फीस पे कर सकते हैं। हर इंसान का हक है कि वो किसी भी जो पोस्ट है, कोई भी जॉब आई है, उसके लिए अप्लाई कर सके and all of them should be equally placed, right. तो ये केवल इलिटिस्ट जॉब नहीं बन के रह जानी चाहिए कि जो लोग ढाई लाख रुपए फीस दे पाते हैं वही जुडिशरी क्लियर करेंगे और बाकी जिस इंसान के पास जो कहीं दूर दराज इलाके में उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में कहीं बैठा हुआ है और उसके पास रिसोर्सेज नहीं है कि वो इतनी ज़्यादा फीस पे कर पाए या किसी बड़े शहर में जाके पढ़ पाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो इंसान जुडिशरी क्लियर नहीं कर पाएगा। तो हमारी हमारी ये कोशिश है कि जो कंपटीशन हो हम उसको बराबर के लेवल पे लेके आएँ सबके लिए। और मैं आपको अश्योर करता हूँ कि आप अगर इन लेक्चर्स को रिलीजियसली फॉलो कर रहे हो, प्रॉपरली पढ़ रहे हो, मैं जैसा आपको बोल रहा हूँ, आपको अगर मैं कोई क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आप उन सब चीज़ों का आंसर कर रहे हो और आप मुझसे कनेक्टेड हो, तो मैं आपको यकीन के साथ बोल सकता हूँ कि आपको किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इवन वो लोग जो ऐसा करने के लिए केपेबल हैं, आप अपने पैसे किसी और चीज़ में लगा सकते हो और एक अच्छी बाइक ले लो। क्यों देना है आपको किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में इतना सारा पैसा? ज़्यादा एक्स्ट्रा है मुझे भेज दो, मैं बाइक लेके आपको सेल्फी खींच के भेज दूंगा, राइट। तो पर वेस्ट मत करो, ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की। लोग आपको बोलते हैं जुडिशरी बहुत टफ एग्जाम है, बिल्कुल नहीं है ऐसा। जुडिशरी एक अच्छा खासा एग्जाम है, बहुत टफ भी नहीं है, बहुत ईजी भी नहीं है। अगर आप अच्छे से आपके कंसेप्ट क्लियर हैं तो आप क्लियर कर लोगे। तो वो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की एक कॉन्स्पिरेसी है कि किसी भी एग्जाम को ऐसा बता दो कि बहुत ज़्यादा टफ है तो लोग आपके पास आएँ और फिर वो अच्छी खासी फीस वसूलें डरा डरा के, राइट। तो मैं इसीलिए चाहता हूँ कि ये क्लासरूम जो आप तक पहुँच पाया है ये आप दूसरों तक भी पहुँचाएँ और हर कोई जो लॉ से जुड़ा हुआ है, जो लॉ एस्पिरेंट है, जो judicial services एस्पिरेंट है, हर किसी को इस क्लासरूम के बारे में पता होना चाहिए और ये क्लासरूम हर एक उस इंसान के पास होना चाहिए जिससे उसका फ़ायदा हो सके, राइट। तो ये इनिशिएटिव केवल मेरा नहीं है, आप सबका भी है, तो इसको सब लोगों तक पहुंचाएं। और इसीलिए इस चैनल को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपको लगता है कि कुछ सजेशंस हैं जिससे हम इन ची-, इस चीज़ को और इम्प्रूव कर सकते हैं तो आप मुझे बिल्कुल बताइए एंड, uh, मुझे बहुत खुशी होगी आपसे बात करके और आपके उन सजेशंस को सुन के। तो आइए अब हम बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, विच इज सेक्शन 43। सेक्शन 43 बात करता है फ्रॉडुलेंट ट्रांसफर्स के बारे में, राइट। तो सेक्शन 43 जिस प्रिंसिपल पे बेस्ड है मैं आपको वो बता देता हूं, राइट। सेक्शन 43 बेसिकली दो डॉक्ट्रिन्स पे बेस्ड है, एक तो इक्विटी पे, इक्विटी के प्रिंसिपल पे बेस्ड है, प्लस दूसरा किस पे बेस्ड है, एस्टॉपल पे, राइट। इक्विटी का मतलब होता है to do something that is just, मतलब वो करना जो सही हो, राइट। और एस्टॉपल में आपको इसके पहले वाले lecture में, lecture 19 में मैंने आपको एस्टॉपल बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जब हम सेक्शन 41 पढ़ रहे थे। तो एस्टॉपल का मतलब यही होता है कि अगर आपने किसी को कोई प्रॉमिस किया है तो फिर आपको उस प्रॉमिस को परफॉर्म करना पड़ेगा, राइट, एक तरीके से, प्रोवाइडेड कुछ कंडीशन सेटिस्फाई हो। तो ये जो सेक्शन 43 है इन दोनों पे बेस्ड है, राइट। और एस्टॉपल में कौन सा, feeding the grant by estoppel, doctrine of feeding the grant by estoppel. तो pre में अगर क्वेश्चन आ जाए कि सेक्शन 43 में कौन सा डॉक्ट्रिन है, तो section 43 doctrine of feeding the grant by estoppel पे बेस्ड है, राइट। और इक्विटी का प्रिंसिपल क्या है? इक्विटी का प्रिंसिपल यह है कि a man who promises to perform something, right, he should be compelled to perform. A man who promises to perform, promises to perform an obligation, right, must be compelled to perform, must be compelled to perform it, must be compelled to perform it when he is capable of performing it, when he is capable of performing it.
राइट? कि एक इंसान जो कोई चीज प्रॉमिस करता है कि मैं आपको ये घर ट्रांसफर करूंगा, राइट, पर उस टाइम पे वो फ्रॉडुलेंट उसने ये वादा किया कि मैं करूंगा, जबकि उसके पास कैपेसिटी नहीं थी ट्रांसफर करने की, वो घर उसका था ही नहीं। पर अगर सब्सिक्वेंटली ऐसा होता है कि किसी तरीके से वो घर उसका हो जाता है, वो घर उसको मिल जाता है, इनहेरिट कर लेता है, कोई गिफ्ट कर देता है वो इंसान, तो उसके बाद जब वो केपेबल हो गया उस चीज़ को परफॉर्म करने के लिए, तो उसे वो चीज़ क्या करनी चाहिए, अपना जो प्रॉमिस उसने किसी के साथ किया था वो प्रॉमिस उसी उसको परफॉर्म करना चाहिए। ठीक है, आई होप आपको सेक्शन 43 के पीछे का जो जूरिस्प्रूडेंस है, जो बेसिस है, वो क्लियर हुआ होगा कि ये इस डॉक्ट्रिन पे बेस्ड है और इक्विटी और एस्टॉपल दोनों के रूल्स को ये इनकॉर्पोरेट करता है अपने आप में, राइट। अब हम सेक्शन 43 देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के साथ। It says where a person fraudulently or erroneously represents that he is authorized to transfer certain immovable property. तो एक इंसान जो है, एक जो पर्सन है, वो क्या करता है, वो फ्रॉडुलेंटली या फिर इरोनियसली ये रिप्रेजेंट करता है कि वो ऑथराइज्ड है किस चीज के लिए, ट्रांसफर करने के लिए कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी। किस चीज के लिए ऑथराइज्ड है, to transfer certain immovable property and professes to transfer such property for consideration, right? Such transfer shall at the option of transferee operate on any interest which the transferor may acquire in such property. तो ये जो ट्रांसफर है किसके इंस्टेंस पे, ट्रांसफरी के इंटरेस्ट पे एनफोर्सेबल होगा। ठीक है, कब? जब वो जो ट्रांसफरर है वो कोई इंटरेस्ट अक्वायर करता है, राइट, उस प्रॉपर्टी में। अब हम at any time during which the contract of transfer subsists, इसको हम समझते हैं वन बाय वन। फ्रॉड, कोई भी इंसान, पहले हम फ्रॉडुलेंटली और इनोनियसली देखते हैं, एक एक इंग्रेडिएंट हम इसका समझेंगे, राइट। एक और चीज, सेक्शन इंग्रेडिएंट्स में जाने से पहले सेक्शन 43 बेसिकली जो है वो एक वेल नोन प्रिंसिपल है, nemo, nemo, nemo dat Nemo dat quod non habet, right. इसका मतलब nemo dat quod non habet, इसका मतलब होता है कि कोई इंसान जितना टाइटल उसके पास है वो उससे बेटर टाइटल ट्रांसफर नहीं कर सकता। One can not transfer a better title than he himself has. ये इसका लिटरल मीनिंग होता है। इसका क्या मतलब होता है? मान लीजिए ए जो है वो टेनेंट है किसी प्रॉपर्टी में, वो तो खुद रेंट पे रह रहा है, तो क्या वो उस प्रॉपर्टी को, मान लीजिए ये प्रॉपर्टी है, तो ये अगर टेनेंट है तो ये क्या ये इस प्रॉपर्टी को बेच सकता है? बी को नहीं बेच सकता। क्यों? क्योंकि इसके पास ओनरशिप का टाइटल ही नहीं है, ओनर ही बेच सकता है, राइट। या फिर अगर इसको ऑथराइज किया गया हो एज एन एजेंट तब बेच सकता है, पर ये क्या है, ये केवल टेनेंट है, तो क्या इसके पास ओनरशिप का टाइटल है? नहीं। तो टाइटल ही नहीं है जब इसके पास ओनरशिप का, तो ये किसी दूसरे को ओनरशिप कैसे दे सकता है? ये जो प्रिंसिपल है, इस ये प्रिंसिपल जो है, इस प्रिंसिपल का सेक्शन 43 एक एक्सेप्शन है, राइट। सेक्शन 43 इस प्रिंसिपल का एक्सेप्शन है। Section 8 of transfer of property act इस प्रिंसिपल को इनकॉर्पोरेट करता है। मैंने आपको जब सेक्शन 8 का लेक्चर किया है उसमें मैंने ये बात बताई है। तो अब ये जो कोई भी इंसान है वो क्या करता है, फ्रॉडुलेंटली और इरोनियसली, मतलब सपोज कोई ए नाम का इंसान है, वो बी को ये बोलता है कि ये प्रॉपर्टी जो है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी मेरी है या मैं इसको ऑथराइज्ड हूं सेल करने के लिए, और वो इसको ट्रांसफर कर देता है वो प्रॉपर्टी, ठीक है। अब जब ट्रांसफर कर देता है, और इससे ट्रांसफर कैसे करता है, फॉर कंसिडरेशन, राइट, तो बी इसको पैसे देता है, पर बाद में बी को ये रियलाइज होता है कि इसके पास तो टाइटल ही नहीं है प्रॉपर्टी का, तो ये कैसे बेच सकता है। मान लो ए ने बी को ये प्रॉपर्टी क्या कर दी, सेल ऑफ कर दी, राइट। अब बी को बाद में पता चला कि ए के पास तो राइट ही नहीं है इस प्रॉपर्टी को सेल ऑफ करने का, क्यों? क्योंकि ये प्रॉपर्टी इसकी है ही नहीं। पर इसने क्या किया, फ्रॉडुलेंटली, मतलब इसने इसको ऐसा दिखाया जैसे कि ये प्रॉपर्टी इसी की है, तो इसने फ्रॉड किया, राइट। सेक्शन 41 जब हमने पढ़ा था तो उसमें उस इंसान की जो, उसने इतना मैनिफेस्ट ऐसा फ्रॉड नहीं किया था, पर यहां पे क्या है, मतलब उसको पता था कि वो रियल ओनर नहीं है, बट उसने ट्रांसफर किया था। बट फिर उसमें दिक्कत क्या थी कि जो ओनर था प्रॉपर्टी का, उसने भी दुनिया को ऐसे बताया था जैसे कि ये रियल ओनर हो, इस तरीके से उसके कंडक्ट से ऐसा पोर्ट्रे हुआ था। पर यहां पे ऐसा कुछ नहीं है। यहां पे ये इंसान जो है, मान लीजिए ये प्रॉपर्टी किसी सी नाम के इंसान की है, और ये बंदा गया और उसकी प्रॉपर्टी को बोला कि ये मेरी प्रॉपर्टी और बेचाया, राइट। अब ये जो बी है, अब बी ने तो प्रॉपर्टी पैसे देके खरीदी है, तो बी चाहेगा कि इस प्रॉपर्टी के पोसेशन इसको मिले, पर बी कम्स टू नो कि भाई ये प्रॉपर्टी तो एक ही है ही नहीं। अब इस केस में बी क्या, इस केस में ए क्या करेगा, ए प्रॉपर्टी दे नहीं सकता। तो इस केस में एक ऑप्शन जो बी के पास है वो ये है कि मान लो समहाउ ऐसा कुछ होता है कि सी ने किसी दिन ये प्रॉपर्टी ए को गिफ्ट कर दी, राइट। तो बाद में जब ए को ये प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी गई तो ए के पास टाइटल आ गया इस प्रॉपर्टी का। तो जैसे जब इसके पास टाइटल आ गया तो उसके बाद बी जो है वो ए को कंपेल कर सकता है, ये बोल सकता है कि तब तो जब तुमने मुझे प्रॉमिस किया था, मेरे से जब पैसे लिए थे, तब तुम्हारे पास प्रॉपर्टी का टाइटल नहीं था और तुमने उस टाइम प्रॉमिस किया था कि मैं आपको बेच दूंगा ये प्रॉपर्टी, ये मेरी प्रॉपर्टी है, पर अब जब कि ये प्रॉपर्टी आपकी हो गई है, आपको ये प्रॉपर्टी मिल गई है, तो अब आप मुझे ये बेचिए। तो बी क्या कर सकता है, बी ए को कंपेल कर सकता है ऐसा करने के लिए, राइट। तो इसीलिए ये बोला गया कि ए के पास भले ही प्रॉपर्टी नहीं, का टाइटल नहीं था, बट फिर भी इसने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल किया, इसने प्रॉपर्टी बेच, इसने प्रॉपर्टी इसको बेच दी। तो अब यहां पे बाद में अगर इसके पास टाइटल आता है तो ये क्या कर सकता है, जो बी है, जो ट्रांसफरी है, वो इसको कंपेल करके प्रॉपर्टी ले सकता है, राइट। ये है सेक्शन 43, बेसिकली सेक्शन 43 का एप्लीकेशन। तो अब पहला चीज क्या होनी चाहिए कि ए ने फ्रॉडुलेंटली, मतलब इसके साथ बी के साथ फ्रॉड किया और ये बताया कि ये इसकी प्रॉपर्टी है जानबूझ के, या फिर इरोनियसली ए को ऐसा लगता था कि ये प्रॉपर्टी इसकी है, ये इसके फादर की प्रॉपर्टी थी, उसके बाद इसको लगा कि ये प्रॉपर्टी इसको पापा ने लिखी होगी, तो इसको लगा कि ये प्रॉपर्टी इसकी है, बट ये इसकी प्रॉपर्टी नहीं थी, वो फादर प्रॉपर्टी किसी और को दे के चले गए थे। तो यहां पे राइट इरोनियसली इसने क्या किया, ये जानते हुए इसकी इंटेंशन फ्रॉड करने की नहीं थी, बट इसको लगा कि ये प्रॉपर्टी इसकी है। तो इन दोनों ही केसेस में जो सेक्शन 43 है वो अप्लाई होगा। फिर उसके बाद अभी जो पर्सन है क्या करता है, फ्रॉडुलेंटली एंड इरोनियसली रिप्रेजेंट करता है कि वो ऑथराइज्ड है किसी प्रॉपर्टी को, क्या है वो ऑथराइज्ड है किसी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने के लिए, राइट। तो ऑथराइज्ड टू ट्रांसफर का मतलब या तो वो ओनर है या फिर वो एजेंट है, राइट, कि भाई प्रॉपर्टी बेच सकता है वो। अब इस केस में और किस तरह की प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो आप ये ध्यान रखिए कि सेक्शन 43 भी किस पे लगता है, इमूवेबल प्रॉपर्टी पे ही लगता है। सेक्शन 38 के बाद से T.P.A पे जो ये प्रोविजंस हैं, ये, अ, पार्ट 2 के, ये सारे के सारे किस पे लगते हैं, इमूवेबल प्रॉपर्टी पे ही अप्लाई होते हैं। फिर उसके बाद फॉर कंसिडरेशन, तो ये जो ट्रांसफर करेगा ए जो बी को, ये कैसा होना चाहिए, ट्रांसफर फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए, राइट। मतलब बी ने इसको कुछ कंसिडरेशन दिया हो, ये ग्रेटिट्यूअस ट्रांसफर ना हो, विच मींस ए ने बी को गिफ्ट ना किया हो। अगर उसने ऐसी ये प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी है तो उसके बाद ये इसको कंपेल नहीं कर सकता, भले ही इसको टाइटल मिल गया हो। तो अगर गिफ्ट है तो उस पर सेक्शन 43 अप्लाई नहीं होगा। तो ये कैसा होना चाहिए, फॉर कंसिडरेशन ट्रांसफर होना चाहिए, राइट। उसके बाद such transfer shall at the option of the transferee, किसके ऑप्शन पे, at the option of transferee, ठीक है, ट्रांसफरी कौन है इस केस में? जो बी है वो ट्रांसफरी है, जो ट्रांसफर करता है वो ट्रांसफरर, और जिसको ट्रांसफर करता है वो क्या होता है? ट्रांसफरी। तो at the option of transferee, right, operate on any interest which the transferor may acquire in such property. तो अब बी जो है वो इसके ऑप्शन पे, जो ट्रांसफरी है इसके ऑप्शन, मतलब इसके पास ऑप्शन होगा कि ये इसको कंपेल कर सके कि जब ये कोई इंटरेस्ट जो है इस प्रॉपर्टी में अक्वायर कर ले। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये प्रॉपर्टी इसने इसको बेच दी, पैसे ले लिए, जबकि इसके पास टाइटल नहीं था, और ये प्रॉपर्टी सी की थी, बट किसी दिन ऐसा हुआ कि सी ने ये प्रॉपर्टी इसको गिफ्ट कर दी, या फिर अपनी विल में लिख के चला गया कि ये प्रॉपर्टी इसको मिल जाएगी मेरी डेथ के बाद, और ये प्रॉपर्टी इसको मिल गई। तब कौन? ट्रांसफरी, राइट। ये ऑप्शन किसको दिया है? ट्रांसफरर को नहीं दिया है, ट्रांसफरी को दिया है। तो ट्रांसफरी क्या करेगा? कंपेल कर सकता है इसको, किसको? जो ट्रांसफरर है उसको। किस चीज के लिए? कोई भी इंटरेस्ट जो वो इस प्रॉपर्टी में अक्वायर करता है उसको क्या करने के लिए? ट्रांसफरी को ट्रांसफर करने के लिए, बी को देने के लिए। ठीक है, during which the contract of transfer subsists, during which the contract of transfer subsists. मतलब ऐसा ट्रांसफरी केवल तभी कर सकता है अगर इन दोनों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हुआ है वो सबसिस्ट करता हो, कॉन्ट्रैक्ट जो है वो खत्म नहीं किया गया हो। कॉन्ट्रैक्ट खत्म कब किया जाता है? सपोज जो ट्रांसफरी है इसने क्या किया, इसने रेसिशन करवा दिया कॉन्ट्रैक्ट का अंडर स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। इसने क्या बोला? इसने बोला कि इसने ये, ये परफॉर्म नहीं किया है अपना obligation and I want the contract to be rescinded, मतलब कॉन्ट्रैक्ट को खत्म कर दीजिए। और या फिर इसने क्या किया हो, मतलब कॉन्ट्रैक्ट खत्म अगर हो गया तब क्या ट्रांसफरी ऐसा कर सकता है? नहीं कर सकता। या फिर इसने क्या किया हो, बी ने जो भी परचेज मनी पे किया था वो पैसा जो है इसने वापस ले लिया हो। क्या कर लिया हो? परचेज मनी इसने जो ट्रांसफरी है उसने ट्रांसफरर से वापस ले लिया हो। या फिर कॉम्पनसेशन और जो डैमेजेस वगैरह हैं वो पूरे इससे वसूल लिए हों। ठीक है, डैमेजेस जो बेसिकली हैं वो इससे किससे? ट्रांसफरर से वसूल लिए हों। तो अगर ये तीनों चीजें हो चुकी हैं तो फिर जो ट्रांसफरी है उसके पास सेक्शन 43 का जो बेनिफिट है उसको अवेल करने का ऑप्शन नहीं है। कब अवेल कर सकता है? जब उसने ये सारी चीजें, ये सारे जो ऑप्शंस जो हैं वो अवेल नहीं किए हैं, तब सेक्शन 43 का बेनिफिट जो है वो इंसान जो ट्रांसफरी है वो ले सकता है। तो I hope आपको ये जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ ट्रांसफर सबसिस्ट्स है इसका मतलब समझ आया होगा, राइट। फिर इसके बाद हम एक चीज ये देखते हैं कि अब जब इसने कोई जो इंटरेस्ट है वो अक्वायर किया, राइट, ए ने बी को ये प्रॉपर्टी सेल ऑफ कर दी, उसके बाद क्या हुआ, प्रॉपर्टी पे इसका कोई हक नहीं था, बाद में इसको सी ने प्रॉपर्टी अपनी विल में लिख दी और ये प्रॉपर्टी इसको मिल गई। तो जब ये प्रॉपर्टी मिल गई तो ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली ये प्रॉपर्टी जो है ट्रांसफर नहीं होगी, राइट। ऑटोमेटिकली ट्रांसफर बी के पास नहीं जाएगी, इसको बी को क्या करना पड़ेगा, क्लेम करना पड़ेगा। बी को ये जो प्रॉपर्टी है उसको क्लेम करना पड़ेगा, और अगर बी क्लेम नहीं करता है तो बी अगर क्लेम नहीं करता है तो ये प्रॉपर्टी इसको नहीं मिलेगी, राइट। तो ऑटोमेटिकली प्रॉपर्टी बी के पास नहीं जाएगी, उसे क्लेम करना पड़ेगा, राइट। अभी जब हम इंग्लिश लॉ देखते हैं तो इंग्लिश लॉ में क्या होता है कि ऑटोमेटिकली जो प्रॉपर्टी है वो ट्रांसफर हो जाती है। मान लो ये केस इंडिया में ना होके अगर इंग्लैंड में हुआ हो रहा होता तो जिस मोमेंट ये प्रॉपर्टी इसको मिली, राइट, जैसे इसकी डेथ हुई, इसकी विल के थ्रू ये प्रॉपर्टी जैसे ही ए को मिली, उसी मोमेंट ये प्रॉपर्टी किसके पास चली जाती, बी के पास चली जाती। तो इंग्लैंड में क्या होता है, इंग्लिश लॉ में ऑटोमेटिकली इस तरह की जो प्रॉपर्टी होती है वो ट्रांसफरी के पास चली जाती है, पर इंडिया में ऐसा नहीं होता। ये डिफरेंस है इंडिया और इंग्लैंड के इंग्लिश लॉ में इस चीज, इस पर्टिकुलर चीज के रेफरेंस में। अब ये जो सेक्शन 43 है, अगर आप section 13 of specific relief act देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि ये सेक्शन काफी हद तक उससे सिमिलर है। तो हमेशा सेक्शन अभी मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं आपको सेक्शन 13 यहाँ पे बताऊं, मैं आपको स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट ये transfer of property के बाद समझाऊंगा तो आप आराम से कोरिलेट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे रेफरेंस दे रहा हूं कि आप सेक्शन 43 को सेक्शन 13 एस आर ए के साथ पढ़िए, राइट। उसके बाद यहाँ पे जो इसका सेकेंड पैरा है वो ये बोल रहा है, nothing in this section shall impair the right of transferees in good faith for consideration without notice of the existence of the said option, right. मान लीजिए ए ने बी को प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी पहले, इसके पास टाइटल नहीं था, फिर सेम प्रॉपर्टी उसने क्या करा, डी को ट्रांसफर कर दी, राइट। तो अब अगर मान लो किसी दिन अब सी ने जब ये प्रॉपर्टी इसको दी तो पहला राइट किसका होगा, ए का, डी का होगा इस प्रॉपर्टी पे, और ए को ये कंपेल करेगा कि ये जो प्रॉपर्टी आपको मिली है आप मुझे दो, राइट। स्पेसिफिकली यहां पे एक जो ये सेकंड पैरा है वो ये जो, जो सेकंड बोनाफाइड ट्रांसफरी है, जो subsequent bonafide transferee in good faith है, जिसे इस जो ये जो ट्रांजैक्शन है इसके बारे में कोई आइडिया नहीं था और उसने पैसे दे के ये प्रॉपर्टी खरीदी गुड फेथ में, उसके राइट्स को यहाँ पे ज़्यादा प्रोटेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे ये क्या कर सकता है, ये ए को जैसे ही ए को सी वाली प्रॉपर्टी में, अ, इंटरेस्ट मिलेगा, ये ए को कंपेल कर सकता है कि ये वो जो प्रॉपर्टी है आप मुझे डिलीवर करो, आप मुझे दो। तो इस केस में आपके दिमाग में आएगा कि भाई अब बी का क्या होगा, बी के साथ भी तो गलत हुआ है। तो बी के पास ऑप्शन है वो सारे कि ये ए के अगेंस्ट चीटिंग का केस फाइल कर सकता है under IPC, right, criminal proceedings कर सकता है। उसके अलावा डैमेजेस क्लेम कर सकता है, राइट। तो ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो बी के पास अवेलेबल हैं और इससे डैमेजेस क्लेम कर सकता है। प्लस जो, जो मनी है, जो पैसा इसने बी ने ए को दिया था प्रॉपर्टी खरीदने का, वो क्या कर सकता है, वो रिकवर कर सकता है। तो बी के पास ये सारे ऑप्शंस होंगे, राइट। पर डी क्या करे, डी का पहला राइट होगा इसके इस, अ, जब इसको ये प्रॉपर्टी मिलेगी। ये है जो सेकंड पैरा यहाँ पे दिया हुआ है, उसका एक्ट, उसका जो मीनिंग है, जो उसका एप्लीकेशन है, वो मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। नाउ वन लास्ट पॉइंट, और वो लास्ट पॉइंट क्या है कि मान लीजिए ए ने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर की बी को, और वो प्रॉपर्टी क्या थी, ये प्रॉपर्टी थी, उसने इस प्रॉपर्टी के लिए बोला कि मेरा इसमें, कि मैं इस प्रॉपर्टी को ऑथराइज्ड हूं ट्रांसफर करने के लिए। तो अब जनरल रूल क्या है कि बाद में, अभी तो ये ऑथराइज नहीं है एक्चुअली, पर बाद में अगर ये प्रॉपर्टी इसको मिलती है तो बी क्या कर सकता है, ए को कंपेल कर सकता है कि आप ये प्रॉपर्टी हमें दो। पर ए ने इस प्रॉपर्टी में कोई इंटरेस्ट गेन नहीं किया, कोई दूसरी प्रॉपर्टी है, ये मान लीजिए प्रॉपर्टी 1 है और ये प्रॉपर्टी 2 है। तो इसने प्रॉपर्टी 2 के लिए बोला था बी को कि ये मेरी प्रॉपर्टी और मैं इसे ट्रांसफर कर रहा हूं तुमको, बट अल्टीमेटली इसको पता चला कि इसकी प्रॉपर्टी नहीं है, राइट, और इसने ट्रांसफर किया, इसने पैसे वैसे दे दिए। पर अभी क्या हुआ बाद में, ये प्रॉपर्टी 1 थी, प्रॉपर्टी 1 इसको मिल गई, प्रॉपर्टी 1 इसने इनहेरिट कर ली है, इसको किसी ने गिफ्ट कर दी। तो क्या बी जो है वो ए को कंपेल कर सकता है कि वो प्रॉपर्टी 1 इसे डिलीवर करे, राइट? इसका आंसर होगा नो।
केवल उसी प्रॉपर्टी के लिए ये कंपेल कर सकता है जो प्रॉपर्टी इसको ट्रांसफर की जानी थी, जो प्रॉपर्टी के लिए ए ने इसको ट्रांसफर किया था, ट्रांसफर, ट्रांसफरर ने ये बोला था कि मैं आपको ट्रांस-, ट्रांसफर करूंगा, केवल उसी प्रॉपर्टी में अगर इसने इंटरेस्ट अक्वायर किया है तो ही सेक्शन 43 अप्लाई होगा, अदरवाइज ये सेक्शन 43 के परव्यू में नहीं आएगा। अगर कोई और प्रॉपर्टी, अगर कोई और प्रॉपर्टी जो है वो उसमें इंटरेस्ट इसने एक्वायर किया है, राइट। तो ये था हमारा सेक्शन 43 एंड आई होप आपको सेक्शन 43 बहुत क्लियरली समझ आया होगा। आपको इसका एक एक इंग्रेडिएंट मैंने बताया है बहुत डिटेल में। अगर इसका आप इलस्ट्रेशन पढ़िए, और इलस्ट्रेशन आपको मैं एक बार आपको बता ही देता हूँ, राइट, नहीं तो आप सोचोगे सर ने इलस्ट्रेशन तो छोड़ ही दिया, बता देता हूँ, ठीक है। अब ये क्या बोलता है, ए जो है एक हिंदू है, वो अपने फादर से सेपरेटेड हो गया, अ, हो गया है, और उसका फादर कौन है, उनके फादर हैं बी, और वो तीन फील्ड्स जो हैं वो सी को बेच देते हैं। कितने फील्ड्स? 3 फील्ड्स। कौन से? एक्स, वाई एंड जेड। इसमें से of these fields Z does not belong to A. जो जेड वाली ये फील्ड है ये ए को बिलोंग नहीं करती, ये ए की नहीं है, ठीक है। It having been retained by B on the partition, तो ये जेड जो है ये किसको बिलोंग करती है? बी को बिलोंग करती है, क्योंकि जब हस्बैंड और, अ, जब फादर और सन के बीच में पार्टीशन हुआ तो ये दो फील्ड तो ए को मिल गई, पर ये वाली जो है ये बी ने अपने पास रख ली, ये बी को मिल गई। तो ए को क्या, कौन सी बिलोंग करती है एक्चुअली, ए की कौन सी फील्ड्स हैं? एक्स और वाई। ये इसको ट्रांसफर कर सकता था पर इसको नहीं। पर इसने बेसिकली सी को क्या रिप्रेजेंट किया, जैसे कि ये एक्स, वाई और जेड ये तीनों इसकी और ये तीनों ट्रांसफर कर सकता है। फिर क्या हुआ, बी की डेथ हो जाती है, और जब बी की डेथ हो गई तो फादर की डेथ हुई, तो सन ने क्या करी, ये जो प्रॉपर्टी है ये इनहेरिट कर ली। अब जब इसने ये प्रॉपर्टी इनहेरिट कर ली तो जो सी है इसके पास राइट होगा कि ये जेड के लिए भी इसको ए को कंपेल कर सके कि अब आप ये प्रॉपर्टी हमें डिलीवर करो जैसा कि आपने प्रॉमिस किया था। अगर सेक्शन 43 के दूसरे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो सेटिस्फाई हो रहे हैं, which means अगर कॉन्ट्रैक्ट वगैरह सबसिस्ट कर रहा है तो। तो आई होप आपको सेक्शन 43 प्रॉपरली क्लियर हुआ होगा। और इमूवेबल प्रॉपर्टी पे मुझे आपके, अ, जो आंसर्स हैं वो मिले कुछ लोगों के, और काफ़ी अच्छे आंसर्स आप लोगों ने लिखे हैं। मुझे ऐसा लगा कि आपने जो मैंने वीडियो अपलोड किया है, अ, आंसर राइटिंग पे वो आपने प्रॉपरली देखा है और उसके बाद वो उसके बाद वो आंसर्स अटेम्प्ट किए हैं, काफ़ी अच्छे आंसर्स लिखे हैं। कुछ लोगों ने जिनको वो, जिन्होंने वो फॉर्मेट फॉलो नहीं किया, जिनको कुछ प्रॉब्लम थी, मैंने उनको फीडबैक दिया है और उनको मैंने बताया कि आप वो कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप सब भी जो उन क्वेश्चंस को अगर देखें तो आप आंसर्स लिखें और मुझे भेजें। और जो उसमें पहला क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन था कि कितने साल तक अगर डॉक्ट्रिन ऑफ इलेक्शन के अंडर सेक्शन 35 के अंडर कितने साल तक जो ओनर है प्रॉपर्टी का अगर उसने किसी बेनिफिट को एंजॉय किया है तो ये माना जाएगा कि उसने जो ट्रांसफर है उसको कंफर्म कर दिया है, तो उसका आंसर होगा 2 इयर्स। सेक्शन 35 में ही ये लिखा हुआ है। और दूसरा क्वेश्चन मेरा उसी में था कि वो किस तरह का प्रिजम्पशन है, राइट, ये प्रिजम्पशन किस तरह का है, तो बेसिकली ये प्रिजम्पशन ऑफ लॉ है, क्योंकि सेक्शन 35 खुद ही बोलता है शैल प्रिज्यूम, राइट, तो वो प्रिजम्पशन ऑफ लॉ है। तो ये रहे दोनों आंसर्स lecture 19 के एंड में मैंने आपसे जो पूछे थे, राइट। आज के क्वेश्चंस क्या हैं, आप मुझे बताइए कि एंकर ऑफ अ बोट क्या ये मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, एंड वाई। आपको कोई भी आंसर जो आप दे रहे हैं आप बताइए ऐसा क्यों आपको लगता है। देन क्वेश्चन नंबर 2, उन states में जहां पे T.P.A एप्लीकेबल नहीं था या अभी भी नहीं है, तो how to make it applicable, क्या प्रोसीजर है transfer of property act को उन टेरिटरीज में अप्लाई करने का जहां पे ये ऑलरेडी एप्लीकेबल नहीं है, राइट। इन दो क्वेश्चन के आंसर्स मैं आपसे उम्मीद करता हूं आप मुझे देंगे और मुझसे कनेक्ट करेंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। मुझे बहुत सारे आंसर्स मिलते हैं, बट मैं चाहता हूं आप सब पार्टिसिपेट करें। और इस चैनल को और आपके क्लासरूम को बहुत सपोर्ट मिल रहा है, जो मुझे ओपिनियंस मिलते हैं लोगों के, मैं जिनसे इंटरेक्ट करता हूँ, मुझे पर्सनल मैसेजेस भी आते हैं और वो मुझे बताते हैं कि उनको ये लेक्चर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। तो मैं आपसे फिर से बोलूँगा कि आप इनको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके और सब एक इक्वल लेवल ऑफ कंपटीशन पे रह के किसी भी एग्ज़ाम को दे सकें, राइट। तो मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट lecture में, और तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए and keep learning, keep watching. Thank you.